नमस्कार दोस्तों, Mukesh Sahu Classes पर यूट्यूब का चैनल है, सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इसके बगल का जो बेल आइकन बना हुआ दिखेगा उसे क्लिक कर दीजिए ताकि नए वीडियो आने पर आपको जानकारी मिले और लेटेस्ट न्यूज़ की जानकारी आपको मिल सके। चलिए रसायन विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हम देख रहे हैं जिसमें आपको अपना आंसर भी बताते जाना है। ऑलरेडी कई रसायन विज्ञान की वीडियो अपलोडेड हैं, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहला प्रश्न है रसायन विज्ञान के इस वीडियो का, मैलाथियान क्या है? रंजक, कीटनाशक, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट। तो इसका जो आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन बी, कीटनाशक। मैलाथियान कीटनाशक होता है। इसका रासायनिक सूत्र है C ten H nineteen O six P H two. ठीक है, ये इसका रासायनिक सूत्र है, ये कीटनाशक होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। शुद्ध चीनी में कौन सा तत्व उपस्थित नहीं है? Carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen. तो शुद्ध जो शक्कर होता है उसमें कौन सा उपस्थित नहीं होता है इन चारों में से? तो उसका सही आंसर है नाइट्रोजन। इसका मतलब क्या हुआ? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन शक्कर में उपस्थित होता है। और इसका सूत्र जो है उसको याद रख लीजिए, बहुत ही सिंपल सा सूत्र है C twelve H twenty two O eleven. Carbon है, हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है। C twelve H twenty two O eleven ये इसका सूत्र है शक्कर का। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, फोटोक्रोमिक लेंस में निम्न परिसर में सबसे अधिक उपयोग किस प्रकार किया जाता है? Potassium dichromate, silver chloride, potassium ferrate, ferric chloride. इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी सिल्वर क्लोराइड। मतलब फोटोक्रोमिक लेंस में सिल्वर क्लोराइड का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है। फोटोक्रोमिक लेंस में सिल्वर क्लोराइड का सर्वाधिक उपयोग किया जाता है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, किस लौह अयस्क में सर्वाधिक लोहा मिलता है? मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लाइमोनाइट, साइडोनाइट। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मैग्नेटाइट। मैग्नेटाइट में सर्वाधिक लोहा मिलता है। उसके बाद का क्रम इस प्रकार है, हेमेटाइट, लाइमोनाइट और साइडोनाइट। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। सबसे पहले है मैग्नेटाइट, उसके बाद हेमेटाइट, लाइमोनाइट और साइडोनाइट। ये सर्वाधिक लोहा मिलता है। क्रम है उसका, बढ़ते क्रम में, घटते क्रम में सबसे ज्यादा मैग्नेटाइट में मिलता है, फिर हेमेटाइट में, फिर लाइमोनाइट में, फिर साइडोनाइट में। तो सबसे ऊपर है मैग्नेटाइट और सबसे नीचे साइडोनाइट, इसको याद रखना है।
अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ब्लू बेबी सिंड्रोम किन लवणों के कारण होता है? Sulphate, chloride, carbonate, nitrate. इसका सही आंसर है दोस्तों option option D, option D nitrate. Blue baby syndrome भूमिगत जल के साथ नाइट्रेट के संयोग से बनता है, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। ठीक, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्न में से मिर्च के सोरे सोरे और बिना बुझे चूने के क्रमशः सूत्र क्या हैं? तो निम्न में से मिर्च के सोरे सोरे और बिना बुझे चूने के क्रमशः सूत्र क्या हैं? क्रमशः तो आपको बिना बुझा का सूत्र पता होगा, भले सोरे का ना हो, तो हम बता सकते हैं कि आंसर क्या होगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, क्योंकि सी ए ओ बिना बुझा चूना होता है और C A O H two बुझा चूना। तो हमारा आंसर क्या हो गया? Option D. इसमें अलग अलग दिया हुआ है। मिर्च के सोरे का रासायनिक नाम सोडियम नाइट्रेट मतलब N A N O three. सोरे का रासायनिक नाम पोटेशियम नाइट्रेट मतलब के एन ओ थ्री। बिना बुझे चूने का रासायनिक नाम कैल्शियम ऑक्साइड हमको पता है सी ए ओ, और C A O H two ये बुझा चूने का रासायनिक सूत्र है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, इलेक्ट्रिक कार में प्रयोग की जाने वाली बैटरी में किसका यौगिक प्रयोग होता है? Magnesium, lithium, sodium, copper. इसका सही आंसर है ऑप्शन बी लिथियम। किसका उपयोग किया जाता है? लिथियम का। इलेक्ट्रिक कार में प्रयोग की जाने वाली बैटरी में लिथियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग किया जाता है। आप जनरल बैटरी भी देखे होंगे, उसमें एल आई लिखा होता है, वो यही संकेत करता है कि इसमें लिथियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग किया गया है। अस्फाल्ट के बारे में कौन सा कथन गलत है? गलत कथन बताना है, मतलब बाकी तीन के कथन सही है। यह अत्यधिक गाढ़ा पॉलीक्लिक खुशबूदार यौगिकों का मिश्रण है। यह कार्बन डाई सल्फाइड में घुलनशील है। सारा विश्लेषण अस्फाल्ट रसायन के बारे में बताता है। उपरोक्त सभी सत्य हैं। तो इसका आंसर जो है वो है ऑप्शन डी, सभी सत्य हैं दोस्तों, सभी कथन सत्य हैं। यह अत्यधिक गाढ़ा पॉलीक्लिक खुशबूदार यौगिकों का मिश्रण है। यह कार्बन डाइसल्फाइड में घुलनशील है। सारा विश्लेषण अस्फाल्ट रसायन के बारे में बताता है। सारा मतलब ये कुछ है, सारा वो बताता है अस्फाल्ट रसायन के बारे में। तो अस्फाल्ट के बारे में तीनों कथन सत्य हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में कौन ऊष्मा का सबसे कम चालक है? जो सबसे कम चालक है बोल रहा है, चांदी, तांबा, सीसा, पारा। तो इसका सही आंसर है दोस्तों सीसा। सीसा जो है वो चांदी का सबसे कम चालक होता है और चांदी उष्मा का सबसे अच्छा चालक होता है और पारा उष्मा का सबसे खराब चालक होता है। तांबा और एल्यूमिनियम अच्छे जबकि पारा बुरे चालक हैं। ठीक है, बैड कंडक्टर होता है पारा, जबकि तांबा और एल्यूमिनियम, आपने तार देखा होगा उसमें ज़्यादातर तांबा और एल्यूमिनियम का ही उपयोग किया जाता है, जो जनरल आप इलेक्ट्रिक वायर जो यूज होता है। गामा एक्सेन, डी डी टी और ब्लीचिंग पाउडर किसके यौगिक हैं? क्लोरीन, नाइट्रोजन, सल्फर, फास्फोरस। तो इसका आंसर क्या है ये बताना है हमको। इसका सही आंसर है दोस्तों option A chlorine. Chlorine. Gammexane, D D T और ब्लीचिंग पाउडर किसके यौगिक हैं? क्लोरीन। गामा गामा जेने का सूत्र है C six H six C L six. Bleaching powder का सूत्र आपको याद रख लीजिए। विरंजक चूर्ण का C A C L O twice. D D T का सूत्र है C fourteen H nine C L five. तो गामा जेने और ब्लीचिंग पाउडर और डी डी टी का सूत्र यहाँ पे आपको याद रख लेना चाहिए। अमलगम किसकी मिश्र धातु है? मरकरी, लोहा, सोडियम, पोटेशियम। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मरकरी। अमलगम जो होता है वो मरकरी का मिश्र धातु है। मरकरी को पारा भी बोलते हैं। संकेत होता है एच जी। एच जी होता है मरकरी का संकेत। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में किस बी विटामिन का नाम सही सुमेलित नहीं है? Vitamin B two riboflavin, vitamin B three niacin, vitamin B seven biotin, vitamin B twelve cyanocobalamin. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ऑप्शन डी। तो सही सुमेलित है ये सभी, ठीक है, ये सभी सही सुमेलित हैं। देख सकते हैं, पूछा था सही सुमेलित है, तो बी बी टू को कहते हैं राइबोफ्लेविन, विटामिन बी थ्री को रियासिन और विटामिन बी सेवन को बायोटीन और विटामिन बी ट्वेल्व को सायनोकोबालामाइन। ठीक है, ये होता है इसके नाम। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ ऊर्ध्वपातज है? लोडाइन, नेप्थेलिन, कपूर। ऑप्शन है उसके बाद एक और दो, दो और तीन, एक और तीन, एक दो और तीन। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी एक दो और तीन। लोडाइन भी है, नेप्थलीन भी है, कपूर भी है। जब कोई पदार्थ गर्म करने पर सीधे ठोस से गैस तथा ठंडा करने पर गैस से सीधे ठोस अवस्था में बदल जाता है तो उस क्रिया को ऊर्ध्वपातन और पदार्थ को ऊर्ध्वपातज कहते हैं। तो लोडाइन, नेप्थलीन, कपूर ये सब उसी तरह के पदार्थ होते हैं जो ठंडा करने पर गैस से ठोस में और गर्म करने पर ठोस से गैस में परिवर्तित हो जाते हैं। अगला अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, लीसर्गिक एसिड डाईमेथिलाइड एक ड्रग है जिसका प्रयोग किस रूप में किया जाता है? स्टेरॉइड, शामक, दर्दनाशक, भ्रामक औषधि। लिसर्गिक एसिड डाईमेथिलाइड एक ड्रग है जिसका प्रयोग किस रूप में किया जाता है? एक ड्रग मतलब एक औषधि है जिसका प्रयोग किस रूप में किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन डी, भ्रामक औषधि। एल एस डी एक भ्रामक ड्रग है जिसके सेवन से व्यक्ति को सब कुछ अच्छा ही अच्छा लगने लगता है और वह एक काल्पनिक लोक में चला जाता है। ठीक है दोस्तों, तो क्या है वो भ्रामक औषधि मतलब भ्रम में रहने लगता है, एक तरह का ये ड्रग है। ठीक है, जो ड्रग्स बोलते हैं ना उस तरह का ड्रग्स है, नशे वाला। तो ये कर देता है, उसको भ्रम में डाल देता है, व्यक्ति को सब कुछ अच्छा ही अच्छा लगता है और वह काल्पनिक लोक में चला जाता है। उम्मीद करता हूँ इन वीडियो से आपको कुछ ना कुछ लाभ मिलेगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन जरूर रखिए। धन्यवाद।